Hello and welcome to World Affairs, मैं हूं prashant dhawan. नाउ हाल ही में आपने ये न्यूज़ सुनी होगी। बाय द वे इस वीडियो में जो करंट जियोपॉलिटिकल सिनेरियो है इसराइल और ईरान का, ये तो आप समझोगे। उसके अलावा अतीत में इसराइल कौन सा एक बड़ा ऑपरेशन कैरी आउट कर चुका है जो फिर से ये रिपीट कर सकते हैं, इसके बारे में भी आप जानोगे। ना फर्स्ट ऑफ ऑल, हाल ही में इसराइल के जो ऑफिशियल्स हैं उन्होंने मीडिया को ये कहा है कि हमारे पास कोई ऑप्शन है नहीं। Israeli officials warn no option but to ready attack plans after Raisi win. Israel ये कह रहा है कि हमको प्लान करना होगा ईरान पर एक बड़ा अटैक रईसी की जीत के बाद। आपको पता होगा हाल ही में इब्राहिम रईसी बने हैं the new president of the Islamic Republic of Iran. Now Israel यहाँ पर यह कह रहा है कि ये बहुत ज़्यादा फंडामेंटलिस्ट हैं, इनके अंडर जो ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम है ये और तेज़ी से डेवलप होगा और हमको मजबूरी में ईरान की न्यूक्लियर साइट्स पर एयर बॉम्बिंग करनी होगी। ये कहा है यहाँ पर इसराइल के ऑफिशियल्स ने, और ये इतिहास में पहली बार नहीं होगा जब इसराइल ऐसा करेगा। ना यहाँ पे आप पूछोगे मगर इसराइल अचानक से इतनी डेस्परेट बात क्यों कर रहा है? जैसे मैंने आपको पहले बताया, इसराइल के भी जो नए प्राइम मिनिस्टर हैं आज के समय नफ्ताली बेनेट, इनके पास है दो साल का कार्यकाल और दो साल में इनको यहाँ पे प्रूव करना है कि ये बेंजामिन नेतन्याहू से भी ज़्यादा राइट विंग है, ज़्यादा कठोर है ईरान पर। तो इनको कहीं ना कहीं एक बड़ा एक्शन लेना होगा आने वाले दो साल में। मैं आप सबको बता दूं कि नफ्ताली बेनेट अगर दो साल तक पावर में रहे तो इनके टेन्योर के आखिरी छः महीने बहुत ज़्यादा वोलेटाइल होंगे। ये कुछ बड़ा करने की कोशिश करेंगे छाप छोड़ने के लिए। और सिंस हम यहाँ पे बात ही कर रहे हैं इसराइल की, तो आपसे एक क्वेश्चन भी पूछूंगा कि जेरूसलम, जेरूसलम आपको पता होगा डिस्प्यूटेड सिटी है बिटवीन पैलेस्टीन और इसराइल। जेरूसलम को और किन नामों से जाना जाता है? ये है यहाँ पे आपकी option, Jerusalem, Al Quds, both A and B या फिर none of the above. Comment section में करिए आंसर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के एंड में। नाउ इसराइल की जो ये स्टेटमेंट है इसका रीजन सिर्फ ये नहीं है कि नफ्ताली बेनेट के पास काफी कम टाइम है, इनको एक इम्पैक्ट डालना है। एक यहाँ पर चिंता इसराइल के एस्टेब्लिशमेंट की ये भी है कि Joe Biden जल्द से जल्द जेसीपीओए को रीइंस्टेट करना चाहते हैं। जेसीपीओए क्या है? यह है joint comprehensive plan of action, अर्थात the Iran nuclear deal. इसके अंडर Joe Biden ये चाहते हैं कि अभी के लिए ऑफिशियली ईरान जिस तरीके से यूरेनियम को एनरिच कर रहा है ये प्रोसेस रोक दे, उसके बदले में यूएसए सारे सैंक्शंस हटा देगा ईरान से और ये लोग तेल बेच पाएंगे दुनिया भर की कंट्रीज को। तो in very simple words, Iran nuclear deal में यहाँ पर यूएसए, ना सिर्फ यूएसए, टोटल यहाँ पर पी फाइव कंट्रीज हैं, उसके अलावा प्लस वन के कंट्री भी है। पी फाइव देश में of course UN security council के जो परमानेंट फाइव कंट्रीज हैं, China, France, Russia, United Kingdom, USA और प्लस वन मतलब जर्मनी, ये सब देश कह रहे हैं यहाँ पर ईरान को कि न्यूक्लियर बॉम्ब का सपना त्याग दो, उसके बदले में सैंक्शन से रिलीफ हम आपको देंगे। ना सुनने में ये लगता है कि बहुत ही सिंपल एक डील है, ईरान को ऑब्वियसली ये बात मान लेनी चाहिए और ईरान एक्चुअली इस डील पर मान भी गया था 2015 में डोनाल्ड ट्रंप ने ये डील कैंसिल करी थी 2018 के आसपास। और रीज़न यहाँ पर यह था, ट्रंप यहाँ पर यह कह रहे थे कि ईरान यूएसए को बेवकूफ़ बना रहा है, ये इन्होंने वादा तो किया है कि न्यूक्लियर बम बनाना बंद कर देंगे, मगर जो इनका मिसाइल प्रोग्राम है ये साथ साथ में ये लोग डेवलप कर रहे हैं, और जब ईरान की Nuclear Deal ख़त्म होगी तब उसके बाद इनका मिसाइल प्रोग्राम रेडी होगा, तब हम इनको रोक नहीं पाएंगे, उसके बाद ये लोग बना देंगे न्यूक्लियर बॉम्ब। और उस वक्त तो देखो इनके पास नॉर्थ कोरिया जैसे मिसाइल होंगे और साथ ही साथ न्यूक्लियर वेपन भी होंगे। तो ट्रंप का ये कहना था कि यूएसए अभी के लिए आंखें बंद करके आने वाली पीढ़ी के लिए एक मुसीबत खड़ी कर देगा और वो मुसीबत झेलनी होगी इसराइल को, यूरोप को और यूएसए को। ना एक इशू तो ये था, एक और इशू यहाँ पर यह भी था कि ट्रंप के कार्यकाल में ईरान के जो सुप्रीम लीडर हैं, जो इनके प्रेसिडेंट से भी ऊपर आते हैं, आयतुल्लाह खमेनी, इन्होंने 2018 में यहाँ पर कह दिया था कि इसराइल एक कैंसर की तरह है जिसको इस रीजन से इन्हें मिटाना होगा। यहाँ पे आप देखोगे आर्टिकल है, Iran leader says Israel is a cancerous tumour और इसको हमें डिस्ट्रॉय करना होगा। अब ऑब्वियस सी बात है कि ऐसी स्टेटमेंट से इसराइल काफ़ी हद तक चिंतित होगा कि एक देश जो लगातार न्यूक्लियर वेपन्स बना रहा है, जिसके पास मिसाइल्स हैं, ये कह रहा है कि इसराइल को हम मिटा देंगे नक्शे से। उसके अलावा ईरान यहाँ पर हमास को सपोर्ट करता है, हिजबुल्लाह को सपोर्ट करता है, तो इसराइल को डर ये भी है कि कल को ये एक टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन, बहुत ही छोटा न्यूक्लियर वेपन ये स्मगल कर दे अगर हिजबुल्लाह के पास या फिर हमास के पास, और ये जो न्यूक्लियर वेपन है ये किसी इजरायली सिटी में ये लोग विस्फोट करा दें तो इससे लाखों इजरायली मारे जाएंगे बिना वजह। तो इसलिए आप देखते हैं कि इसराइल इतना चिंतित है और बार बार यहाँ पर यह कहता है कि फिर से ईरान Nuclear Deal एक्टिवेट नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जैसे ये डील एक्टिवेट होगी ईरान पर सैंक्शंस हट जाएंगे, इनके पास पैसा आएगा, ये पैसा ये स्टोर करना स्टार्ट कर देंगे और दुनिया को बेवकूफ़ बनाकर सीक्रेटली ये अभी भी अपने मिसाइल प्रोग्राम और जो न्यूक्लियर वेपन प्रोग्राम है इस पे काम करते रहेंगे। और जैसे ये डील खत्म होती है ईरान बन जाएगा एक बहुत ही ताकतवर न्यूक्लियर आर्म्स कंट्री। तब इनके पास पैसा भी होगा, न्यूक्लियर वेपन भी होंगे, इनको उस वक्त रोकना मुश्किल हो जाएगा। और आप अगर सोच कर देखें तो इसराइल का जो तर्क है ये बिल्कुल गलत नहीं है, क्योंकि ईरान की जो इस टाइप की धमकी है ये यूरोप के लिए नहीं है, ये यूएसए के लिए नहीं है। इस टाइप की धमकी ये लोग देते हैं इसराइल को, एक ऐसा देश जो बहुत करीब है ईरान के, एक ऐसा देश जहां पर ईरान की प्रॉक्सी, जो इनके प्रॉक्सी ग्रुप्स हैं, ये ऑलरेडी अटैक कर रहे हैं। तो इसलिए यहाँ पर इसराइल ने मजबूरी में कहा है कि ठीक है, अगर Joe Biden 2021-22 में ईरान Nuclear Deal को वापस से स्टार्ट करेंगे तो हमको मजबूरी में जो भी ईरान के न्यूक्लियर साइट के टारगेट हैं इसको डिस्ट्रॉय करना होगा। इसराइल ने यहाँ पर यह नहीं कहा कि हमारे पास जो न्यूक्लियर बम है वो हम गिरा देंगे ईरान पर, ये लैंग्वेज उन्होंने कभी यूज़ नहीं करी, बहुत ही स्मार्टली बात करते हैं ये लोग। इसकी वजह ये लोग यहाँ पर ये कह रहे हैं कि आज से 40 साल पहले जो ऑपरेशन ओपरा में हमने इराक के साथ किया था, सेम हम करेंगे ईरान के साथ।
ना यहाँ पे आप पूछोगे ऑपरेशन ओपरा क्या है। देखो, हाल ही में 20 जून 2021 को पूरे इसराइल ने एनिवर्सरी सेलिब्रेट करी है, 40वीं anniversary of the operation Opera. इसके अंडर क्या था कि आज से 40 साल पहले 1981 में इसराइल ने प्लान किया अटैक ऑन इराक। उस वक्त क्या था कि इराक 1980s में खुद का एक न्यूक्लियर रिएक्टर तैयार कर रहा था। इसराइल इस बात से खुश था नहीं, तो इन्होंने क्या किया कि रातों रात ऑपरेशन ओपरा के under, by the way operation Opera के दो नाम हैं, एक तो है ऑपरेशन ओपरा इटसेल्फ, दूसरा है ऑपरेशन बेबीलोन। तो इसराइल की एयरफोर्स ने क्या किया कि रातों रात यहाँ पर हैवी बॉम्बिंग करी और जो इराक का न्यूक्लियर रिएक्टर था यहाँ पे, जो अराउंड 80% कंप्लीट हो गया था, इस रिएक्टर को कर दिया डिस्ट्रॉय। 15 सेकेंड का ऑपरेशन था बस। इनके एफ सिक्सटीन यहाँ पर गए, बहुत से बॉम्ब बरसाए और जल्दी से वापस ये इसराइल में आ गए। पूरी दुनिया लिटरली यहाँ पर शॉक थी जब इसराइल ने यह सब किया, क्योंकि किसी ने एक्सपेक्ट किया नहीं था कि किसी सॉवरेन कंट्री में इस तरीके से ओपनली बॉम्बिंग करके इसराइल वापस आ जाएगा। और इंटरेस्टिंग बात देखो कि इसराइल का खौफ इतना था कि इराक ने ये अटैक भी बस आप कह सकते हैं पी लिया, इसके ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया। इसराइल पर कोई भी अटैक इराक ने इस अटैक के बाद नहीं किया। नाउ ये जब ऑपरेशन सक्सेसफुल हो गया तो उसके बाद इसराइल ने डिक्लेयर करी एक डॉक्टरिन, जिस पर आज भी इसराइल काम करता है। डॉक्टरिन का नाम है बेगिन डॉक्टरिन। ना यहाँ पे आप देखेंगे वर्ड लिखा है बिगिन, क्या मतलब शुरुआत, शुरुआत डॉक्टरिन, तो इसका आंसर है नहीं, बेगिन डॉक्टरिन कहते हैं इसको। और ये डॉक्टरिन बनाई थी इसराइल के पूर्व प्रधानमंत्री, इनके छठे प्रधानमंत्री मेनाहेम बेगिन ने। ये यहाँ पे आप देख पाएंगे, ये इनकी फोटो है। ये एक्चुअली फाउंडर थे लिकुद पार्टी के। लिकुद पार्टी हाल ही में बहुत न्यूज़ में थी। लिकुद पार्टी किसकी है? ये है बेंजामिन नेतन्याहू की पार्टी, जो पॉलिटिकल पार्टी हाल ही में बहुमत हार गई थी इसराइल के पार्लियामेंट में, जिसको कहते हैं नेसेट, इसका नाम है लिकुद। तो इस पार्टी को फाउंड किया था इन्होंने। उसके अलावा इन्होंने ये डॉक्ट्रिन बनाई कि इसराइल को हक है काउंटर प्रोलिफरेशन करने का। यहाँ पे आप देख पाओगे Israel's counter proliferation preventive strike, अर्थात इसराइल के आसपास का कोई भी देश अगर न्यूक्लियर वेपन्स डेवलप कर रहा हो तो इसराइल को पूरा हक है, और ये हक इसराइल खुद को दे रहा है कि हम लोग उस देश की धरती पे जाकर उनका जो भी रिएक्टर है, जो भी यहाँ पे उनकी सामग्री है, उसको हम डिस्ट्रॉय कर देंगे और इंश्योर करेंगे कि वो देश कभी भी न्यूक्लियर वेपन डेवलप ना कर पाए। और ये सब इसराइल क्यों कर रहा है? देखिए, इसके पीछे एक इमोशनल रीज़न भी है। इसराइल उन लोगों ने बसाया था जो हिटलर से भाग के आए थे, जो बस एक नई ज़िंदगी स्टार्ट करना चाहते थे। तो इसराइल के लोग जो ज्यूज हैं बेसिकली, इन्होंने यहाँ पर यह कहा है कि जो हिटलर ने हमारे साथ किया, हमारे लाखों लोग मार दिए, नेवर अगेन, ये फिर से हम कभी होने नहीं देंगे। हम इंश्योर करेंगे कि अगर हमारे सामने कोई भी दुश्मन आता है, कोई भी हमारे वजूद को चैलेंज करता है, तो we will destroy that immediately. तो देखो, सिचुएशन ऐसी बन रही है यहाँ पर कि एक वॉर इनेविटेबल दिख रही है। इनेविटेबल होता है कि जो बात होनी ही होनी है, जिसको आप टाल नहीं सकते। कल सूरज फिर उगेगा, इनेविटेबल है। रात होगी, इनेविटेबल है। वैसे ही आप अगर देखो तो जेरूसलम में बहुत से आपको आर्टिकल मिलेंगे जहां पर इसराइल के जो स्कॉलर्स हैं, जो इनके जियोपॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, वो 2018 से कह रहे हैं Israel's war with Iran is inevitable, ये होनी ही होनी है, आज नहीं तो कल होगी ही, क्योंकि ईरान बार बार अगर चैलेंज करता रहेगा इसराइल का वजूद तो इसराइल को इन दी एंड एक वॉर स्टार्ट करनी होगी अगेंस्ट ईरान। और ये बात ऐसा नहीं है कि सिर्फ इसराइल के जियो पॉलिटिक्स के एनालिस्ट कहते हैं, जो इसराइल डिफेंस फोर्स के चीफ हैं इन्होंने भी ये बात क्लियर कर दी कि जो एक कोलिशन है, जो टक्कर होनी है इसराइल और ईरान की, ये ऑलमोस्ट इनेविटेबल है। आपको याद होगा थैनोस भी कहता था आई एम इनेविटेबल। खैर वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे कि जेरूसलम के और कौन कौन से नाम हैं। तो देखिए यहाँ पे दोनों जो ये ऑप्शन है ए और बी दोनों सही है, तो सही आंसर वैसे हमारा हो गया option C, both A and B are correct. यरूशलेम जो ये नाम है ये है हिब्रू में, हिब्रू भाषा है ज्यूइश लोगों की, तो जो ज्यूइश लोग हैं यहाँ पर वो कहते हैं जेरूसलम को यरूशलेम। और अल कुद्स ये जो यहाँ पे टर्मिनोलॉजी है ये यूज़ करते हैं मुस्लिम्स प्राइमरली अरब्स जेरूसलम के लिए। इसलिए आपने देखा होगा ऑनलाइन फेसबुक पर, ट्विटर पे आ, कई लोग पाकिस्तान के, टर्की के, इवन सऊदी अरेबिया के ओपनली ये कहते हैं कि अल कुद्स हमारा है, अल कुद्स हमारा है। हो सकता है कि आप कंफ्यूज भी हो गए हो कि कोई ये मस्जिद है या फिर क्या है, तो नहीं, अल कुद्स मतलब कि पूरा जेरूसलम, अरबिक में ये कहते हैं जेरूसलम को अल कुद्स। तो याद रखिएगा जेरूसलम सेंस काफ़ी हद तक न्यूज़ में है, you should know about this. And finally यहाँ पे मैं ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, चाहे UPSC, SSC, bank, any examination, simply जाओ Unacademy डॉट कॉम पे या फिर Unacademy की ऐप पर क्लिक करो यहाँ पे अपने एग्जाम पे। For example UPSC CSE get subscription, और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं प्लस या फिर आइकॉनिक कोर्स। दोनों कोर्सेज में पूरा सिलेबस आपका कवर होगा, आपको फ्री लाइव टेस्ट सीरीज भी मिलेगी, क्विज भी यहाँ पे आपको मिलते हैं, वेरी वैल्यूएबल कोर्स। और 12 महीने का जो कोर्स है ये आपको पड़ेगा पर मंथ 4125 रुपीज़ का, मगर ये प्राइस कभी भी पे मत कर देना। यूज़ करो यहाँ पे प्रोमो कोड PD10 और प्राइसेस गिर जाएंगे, द प्राइसेस विल फॉल, और सिर्फ तीन हज़ार सात सौ तेरह रुपये में प्रीलिम्स मेंस की प्रॉपर तैयारी आप घर बैठ के कर सकते हैं विद Unacademy क्वालिटी कोर्सेज। और अभी जो ये ऑफर चल रहा है उसमें आपको फिजिकल बुक्स भी मिलेंगी वर्थ टेन थाउजेंड रुपीज़ जो डिलीवर की जाएंगी आपके घर में। उसके अलावा जो ओवरऑल जो ये सब्सक्रिप्शन है ये सिर्फ बारह महीने नहीं चलेगा, एडिशनल बोनस मंथ्स आपको मिलेंगे, क्योंकि जो टोटल वैलिडिटी है इस कोर्स की ये बढ़ा दी गई है till mains दो हज़ार बाईस। So it is a golden offer. ये ऑफर इन द फ्यूचर खत्म भी होगा, तो जब तक ये अवेलेबल है you can purchase it. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.